सत्गुर चरण मनाई के धरिसारद को ध्यान अन्स वीडियो में कहूं रानी का वलिदान आज मैं अन्स वीडियो के माध्यम से आप लोगों के समक्ष इतिहास काल खंड की एक बहुती बिलक्षड और मारमिक गाथा वीर्चंद हला में आप लोगों के समक्ष लेकर के आ रहा हूँ जिसमें आप लोग सुनेंगे किस प्रकार हमारी भारत भूमी की एक बिरंगना ने अपने पती की ममता को कम करने के लिए अपना सीस काट करके उनके चड़ों में निचावर कर दिया तो आईए गौर करते हैं अंस वीडियो के माध्यम से और इस सुन्दर कथा के लिकक है राजकुमार यादव ग्राम थरोरा वाले तो आजाएए मेरे दोस्तों आरिश सिध सिरी गड़ना एक सो मेरे सहयक बनो कलम के आई मैं अग्यान ग्यान नहीं मोखूं गड़पती मेरी करो सहाई घटना कौन घटी मेरे सयाँ फूल सो चहरा कओ मुरजाई चूरावत का चहरा देख करके उसकी परदेश सुरी रानी बोली महराज ऐसी कौन सी बात है जिसके कारल आपका चहरा एकदम से पिला हो गया है आरे कच्छु मन की पीकम में जानी मन के क्यागो प्यर्थ बिचार अरे लोटी के आवो जब महलन में तब तुम ली जो मोज बाहार आरे या तों से जता जो फूला नि किया अबत बरे तेगा की धार अरे तेरी सूरत पहाडी रानी जूडा बत हुई को है नियोच्छार अरे संग न सोए हैं हम तेरे मेरे मन में यही बिचार अरे छोड तियारी के रूप नगर की तुम संग लूटी मोज बाहारी अरे चार गले में गोरी पईयां मोई सीना से ले वो लगाई अरे तन की तपन बुझा वो रानी देवा धर आम्रत पाना कराई हम तुमें छोड़ी के अब न जावे रानी सांची के दई है बता हम भूलन सेज सभारी नहीं संग सोवन की नहीं आसकरी है सुरजन चैतन ये बात कहें छत्रावे ने खेंच के म्यान धरी है अरे सुन के बाते के तब रानी की चूड़ा बत गओ हो समयाई अरे लेके देख चलो अपने में और लसकर में है पहुचो आई अरे तैदा हुक्म जाइफो जिन में रूप नगर को चले सिधारी अरे निजपी तम को देखन का जै अटा से रानी के रही है निहारी आरे देखी रानी के चूड़ा बत ने अपनो आश्वरो की दवाई अरे पेम चिन मावो रानी को अपनो सेवक के दव है पठाई दोस्तो युद्ध को जाते समय जब चूड़ा बत ने रानी को छर्जे पर खड़ा हुआ देखा तो रानी की याद आ गई अपने सेवक से कहा की जाओ और रानी से कोई प्रहम चिन लेकर के आओ सेवक गया आरे प्रेम चिन सेवक ने मागो मणे मुदरी जने दई है गाहाई अरे लेकर सेवक फोरन धाओ के जाने करमे दई है पकडाई आरे मणे मुदरी करिया पने लीनी फिर भी सेवक दऊ लोटाई तेरे साथ चिन रानी ने दीने फिर भी सेवक दऊ है पठाई दोस्तों एक एक करके रानी ने जब साथ बार सेवक को कोई न कोई चिन दे करके बापस किया लेकिन चुडावत नहीं माना फिर से उसने सेवक को कहा कि मेरा हिर्दै रानी के बिना यो तुमें जाने कर नहीं कर रहा है आप फिर से जाईए और रानी से कहें अपने प्रेम की कोई ऐसी बस तो हमें दे जिससी कि हमें उनकी याद नाए सेवक फिर से रानी के पास गया और बोला आरे प्रेम जिन फिर से मांग कहें बेनाई तुम को सके भोलाई सोईखी चीतेग दूद के कर से और गरदन पे केलाई है जमाई पुरखी भूमी पेना नको डंका के दो है बजाई अरे लसकर देखो रज पूतन को और रंग जेव कई है रिसलाई आरे मारी भगाबो के इन पाजनी को सब के लेवो के सीज कटाई सोई जुके सिपाही दोनों तल के लेले हात ढाल तलवार आरे पैदल से तो पैदल भेड गए और असवारन से असवार इत चूडावित विचरो खेतन में दोनों हाथ करे तलवार आरे जोकित अनेरी आसी आवत है पैने लगी है खून की दार अरे मार बुरी है रजपूतन की दैया चिल्ली के परे सुनाई आरे सूर समर में लड़ लड़ जूझें कायर लेले भजें पिरान अरे आज उदैपुर की भूमी पे कट रहे असल सुघड़वा जुआन आरे अल्ला तौबा करे मुसल्ला हिंदुन परो है राम सेंकाम अरे फस गए आई के समर भूमी में विदवा घर बनेगी बामी आरे पुरी मार दई चूड़ा बत ने रानी हाडी को चिल्लाई अब मार देखी के चूड़ा वती की भाजे दहलिय के सरदार आरे ओरंग जेब दहलिय को राजा अपने ढारे भजो है हत्यार अब फोजे भजे गई दहली पाली जीत को दंका के दो है वजाए आरे एतनी लडाई है रूप नगर की सो अब हमने तै है सुनाई अरे अनसे स्टूडियो मत सेना से सतेनर आला दई है गरसाई आरे ओरे सतेनर के कछु होनो है भईया बैठे है पास में आई अरे सुनील चैतन्य एवरनपुर से भईया मंदर मंदम उसे क्या होई साथी साथ मैं अपने सभी साथियों का परचे देना चाहूँगा आरे सनक सींग भईया मेरे बैठे मधूर या धोलक रहें बजाई अरे पंटू भईया बड़े मेरे बैठे मधूर मजीरा के रहें बजाई आरे सोन वीर चैतन गुर भाई मेरे बैठो मंद मंदम उसे क्या होई अरे बिजने स्यादव है छैचापुर से अरे बिजने स्यादव है छैचापुर से भईया बैठे है रे मुस्काई आरे राज कुमार धरोरा बाले चिनने आला के लई है बनाई ऐसा तेंद्र चैतन नाम मेरो जो मैंने जी आला के तई है सुनाई अरे गलती आमसे जो कछू हुई जाए भाईया माफी के दी जो काहाई अरे छोटो बेटा अपनों जान के हमको माफी दियोरे करवाई